आप सभी का स्वागत है, नमस्कार है साथियों। मैं राकेश सिहाग आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel excellent गुरु पर। जैसा कि आपको पता है, हमारी जो सीरीज चल रही है वो रेलवे PYQ की जो सीरीज है वो बूस्टर सीरीज चल रही है और उसका ये वीडियो नंबर तेरह है। इससे पहले हम बारह वीडियो कंप्लीट कर चुके हैं और रोजाना की तरह आज भी हम बीस क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। और देख करके खुशी होती है कि आप इस क्लासेज का अच्छे से फ़ायदा उठा रहे हो और इंटरेस्ट लेके इन क्लासों को पढ़ रहे हो, तो ये देख करके थोड़ा सुकून मिलता है और काम करने का थोड़ा मोटिवेशन मिलता है काम करने के लिए, और काम करने का साथियों मन भी करता है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। मैं आपको पहले ही कहना चाहूँगा, इस क्लास को आप अपने यारों, रिश्तेदारों, दोस्तों, यारों तक क्लास को शेयर कर सकते हैं, क्योंकि उनको भी एक जॉब की ज़रूरत है आपकी तरह ही। ठीक है, जिसको आप दिल से ज़्यादा चाहते हो उसके पास इस क्लास को शेयर कर दीजिए। ठीक है, चलिए क्लास को शुरू करते हैं। आज की जो क्लास है वो बड़ी बेहतर होने वाली है और आज की क्लास का जो पहला क्वेश्चन है वो आपके सामने है, ये रहा। क्वेश्चन को पढ़िए अच्छे से। क्वेश्चन क्या है कि एक कुलाम बटे एक सेकंड किसके बराबर है। हमें क्वेश्चन दे रखा है कि एक कुलाम, एक कुलाम बटे एक सेकंड किसके बराबर है, यह आपसे पूछा है। तो इसका मतलब क्या है, देखो मैंने लिख दिया एक कुलाम और बट्टा में मैंने लिख दिया एक सेकंड। अब एक से तो एक कैंसिल हो गया। अब आपको देखना है कि यहां पर कुलाम बचा है और यहां पर बचा है सेकंड। अब ये जो कुलाम होता है ये किसका मात्रक है, तो आप कहोगे कि ये जो होता है ये आवेश का मात्रक होता है और ये सेकंड जो होता है ये समय का मात्रक होता है। अब आप कहोगे सर ये आवेश बटे समय क्या होता है, तो आपको मैंने पीछे बताया भी है कि जो विद्युत धारा का जो सूत्र होता है, विद्युत धारा का जो फॉर्मूला होता है वो होता है विद्युत धारा बराबर आवेश बटे समय, आवेश बटे समय। यहां तक बात समझ में आई। अब ये जो विद्युत धारा है इसका मतलब होता है आवेश बटे समय, तो विद्युत धारा का जो मात्रक होता है वो होता है आपका एम्पियर। क्या होता है? एम्पियर। या फिर इसका दूसरा मात्रक क्या होता है? आवेश का मात्रक होता है कुलाम और समय का मात्रक होता है सेकंड। यानी इस कुलाम बटे सेकंड को हम क्या कह सकते हैं मेरे प्यारे साथी, एम्पियर कह सकते हैं। और यहां पर एक एक लगा है इसलिए हम यहां पर क्या लगा देंगे, एक एम्पियर लगा देंगे। तो ऑप्शन नंबर जो आपका बी होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। Option number B is the right answer इस क्वेश्चन का।
बताओ समझ में आया कि नहीं आया? अरे बता दो समझ में आया कि नहीं आया? क्लियर है बात है, आगे बढ़े। चलिए इसी प्रकार से अगर हम बात करें एक ओम की, तो ओम के बारे में भी आपसे पूछा जा सकता है कि एक ओम, जैसे ये तो मैंने कुलाम बटे सेकंड का दे दिया, जैसे एक एम्पियर का मान होता है एक कुलाम बटे एक सेकंड, इसी प्रकार से एक ओम का मान कितना होता है, ऑप्शन नंबर सी में आपको दे रखा है एक ओम का मान, यानी ओम जो होता है वो आपका प्रतिरोध का मात्रक होता है, आर का मात्रक होता है, और आर बराबर होता है वी बटे आई। वी का मतलब विभवांतर और विभवांतर का मात्रक होता है वोल्ट, बटे आई मतलब आपका होता है धारा और धारा का मात्रक होता है एम्पियर। तो अगर कोई क्वेश्चन आपको इस प्रकार से दे दे कि एक वोल्ट बटे एक एम्पियर बराबर किसके होता है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, एक ओम हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एक ओम हो जाएगा। इसी प्रकार से हम बात करते हैं साथी एक वाट की। किसकी बात करते हैं, एक वाट की बात करते हैं। तो जो वाट होता है वो शक्ति का मात्रक होता है और शक्ति का जो सूत्र होता है वो होता है शक्ति यानी पी बराबर, शक्ति यानी पी बराबर होता है आपका डब्ल्यू बटे टी। अब डब्ल्यू जो होता है वो होता है आपका कार्य और कार्य का मात्रक होता है जूल, जूल बटे समय का मात्रक होता है आपका सेकंड। तो जूल बटे सेकंड को क्या कहा जा सकता है, एक वाट कहा जा सकता है। अब मैंने आपको क्वेश्चन तो एक था, लेकिन इसके आधार पर मैंने आपको तीन क्वेश्चन कंप्लीट करवा दिए, तीन क्वेश्चन मैंने आपको कंप्लीट करवा दिए। इसी प्रकार से आपको याद रखना है मेरे प्यारे साथी, क्लियर है बात? तो याद रखोगे एक वाट का आपसे पूछा जा सकता है जूल बटे सेकंड, एक ओम का अगर आपसे पूछे तो वोल्ट बटे एम्पियर, और अगर आपसे एम्पियर का पूछ ले तो हो जाएगा आपका कुलाम बटे सेकंड। तो ऑप्शन नंबर इस क्वेश्चन का आपका बी जो है ना वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर। दूसरा क्वेश्चन आपके सामने है कि एक पिकोमीटर का जो मान है वो किसके बराबर होता है। अब पहले तो आपको ऑप्शन को देखना है, ऑप्शन में आपको सभी के सभी मान किसके अंदर दे रखे हैं, तो आप कहोगे इसमें तो दे रखे हैं मीटर में, यानी कहने का मतलब पिकोमीटर को हमें मीटर में चेंज करना है। पिकोमीटर को हमें किसमें चेंज करता है, करना है मीटर में। तो मैंने कल भी आपको बताया था कि अगर एक मिलीमीटर की बात की जाए, एक मिलीमीटर की बात की जाए तो एक मिलीमीटर दस, एक बटे दस की घात तीन मीटर के बराबर होता है, या फिर दस की घात माइनस तीन मीटर के बराबर होता है। इसी प्रकार से हम बात करते हैं एक माइक्रोमीटर की, एक माइक्रोमीटर की बात करते हैं तो एक माइक्रोमीटर का मान एक बटे दस की घात छह मीटर या फिर दस की घात माइनस छह मीटर, दस की घात माइनस छह मीटर। एक ही बात है साथी, क्योंकि ये जो नीचे है ना इसको ऊपर लेके जाएंगे तो ये दस की घात प्लस की है, ये माइनस की हो जाएगी। क्लियर है बात? इसी प्रकार से एक नैनोमीटर का जो मान है वो मीटर में कितना हो जाएगा, एक नैनोमीटर का मान एक बटे दस की घात नौ मीटर, या फिर इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं दस की घात माइनस नौ मीटर। इसी प्रकार से एक पिकोमीटर का मान, एक पिकोमीटर का जो मान है वो मीटर में होता है एक बटे दस की घात बारह मीटर, या फिर दस की घात माइनस बारह मीटर।
दस की घात माइनस बारह मीटर। इसी प्रकार से एक फेमटोमीटर का जो मान है, फेमटोमीटर, एक फेमटोमीटर का जो मान है वो एक बटे दस की घात पंद्रह मीटर या फिर दस की घात माइनस पंद्रह मीटर। अब आपको चूज करना है कि आपको ऑप्शन में क्या दे रखा है। आपको पिकोमीटर के बारे में पूछा था, मैंने तो आपको सभी बता दिए। अब पिकोमीटर की बात करें तो पिकोमीटर का जो मान है या तो आपको ऑप्शन में यह मिलेगा या फिर ऑप्शन में आपको ये दिया मिलेगा। अब आपको चूज करना है कि ऑप्शन में क्या दे रखा है। तो साथ ही आप कहोगे कि ऑप्शन में तो सर ये दे रखा है, तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर जो सी होगा ना वो बिल्कुल करेक्ट होगा, option number C. Option number अगर आप बी को देखोगे ना तो आपको डाइवर्ट करने के लिए, आपको कंफ्यूज करने के लिए आपको ऑप्शन नंबर बी में भी दस की घात बारह दे रखा है, दस की घात बारह दे रखा है, लेकिन ये जो घात है ना ये घात प्लस की दे रखी है, हालांकि होनी किसकी चाहिए थी, माइनस की होनी चाहिए थी, इसलिए ऑप्शन नंबर आपका सी बिल्कुल करेक्ट होगा। तो इस प्रकार से आपको कंफ्यूज नहीं होना है और जल्दबाजी में आपको उत्तर नहीं देना है, आपको सभी ऑप्शनों को देखना पड़ेगा पहले। आजकल का जो लेवल है ना क्वेश्चनों का वो बिल्कुल सरल आता है, लेकिन उनमें क्या करते हैं, एक जैसे दो तीन हमें क्या कर देंगे, ऑप्शन दे देंगे और ऊपर ऊपर जो ऑप्शन मिलेगा ना वो आपका गलत मिलेगा। हालांकि दिखने में एक जैसा होगा, थोड़ा सा माइनर माइनर अंतर उनमें होगा, तो उसी माइनर अंतर को आपको पकड़ना है। और ये माइनर अंतर आप कब पकड़ पाओगे, जब आप किसी चीज को अच्छे से समझ पाओगे, सीख पाओगे और पूरे ऑप्शनों को देखोगे ना, तब ये चीज आपको समझ में आएगी। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, तीन नंबर क्वेश्चन की, कि एक जूल का मान किसके बराबर होता है। एक जूल का मान किसके बराबर होता है? तो आपको पता होना चाहिए साथी कि जो जूल होता है वो मात्रक किसका होता है। तो आप कहोगे सर मात्रक जो होता है ना जूल, वो तो कार्य का होता है, यानी जो जूल मात्रक होता है आपको दे रखा है कि एक जूल का मान किसके बराबर है, ये पूछा है। तो आपको पता होना चाहिए जो मात्रक होता है जूल वो कार्य का होता है, कार्य का। और कार्य का सूत्र होता है कार्य बराबर बल गुणा बल की दिशा में तय की गई दूरी, बल की दिशा में, बल की दिशा में दूरी, बल की दिशा में दूरी। ये आपका कार्य का क्या होता है, सूत्र होता है। ठीक है, अब देखो कार्य का तो आपको मात्रक दे रखा है, यानी जूल का मान आपको पूछा है, इससे आगे भाई जूल का मान क्या होगा। तो देखो बल का मात्रक क्या होता है, न्यूटन। बल का मात्रक होता है न्यूटन गुणा बल की दिशा में दूरी, और दूरी का मात्रक होता है आपका मीटर, मीटर। अब यहां पर एक दे रखा है इसलिए यहां पर हम एक लगा देंगे और यहां पर भी हम क्या लगा देंगे, एक लगा देंगे। इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं, या एक का मैंने एक लिख दिया और न्यूटन को मैं लिख सकता हूं एन के द्वारा, गुणा एक का मैंने एक लिख दिया और मीटर को मैं लिख सकता हूं एम के द्वारा। तो एक न्यूटन गुणा एक मीटर, एक जूल का जो मान होगा वो एक न्यूटन गुणा एक मीटर होगा। ऑप्शन नंबर जो आपका ऑप्शन नंबर जो आपका, ऑप्शन नंबर जो ए है, ऑप्शन नंबर जो ए है वो आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो अभी अभी मैंने आपको एक तो एक जूल का मान बता दिया, एक मैंने आपको एक वाट का मान बताया था पहले क्वेश्चन में, एक मैंने आपको एक ओम का मान बताया था, और एक मैंने आपको बताया था एक एम्पियर का मान बताया था, एक एम्पियर का मान बताया था, बताया था ना। तो इन चारों को, इन चारों को साथी अच्छे से याद कर लेना, अच्छे से याद कर लेना, जिससे कि आपके एग्जाम में क्वेश्चन आए तो आप गलत नहीं कर पाओ। एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूं, एक जूल का जो मान होता है वो होता है एक न्यूटन गुणा एक न्यूटन गुणा एक मीटर। एक वाट का जो मान होता है वो होता है, वाट का जो मान होता है वाट यानी पी बराबर डब्ल्यू बटे टी, यानी एक जूल, एक जूल गुणा एक सेकंड, एक जूल गुणा एक सेकंड, सॉरी एक जूल गुणा नहीं बट्टा, ये बट्टे में आएगा क्योंकि शक्ति का जो मात्रक होता है वो होता है P बराबर W बटे टी, यानी जो T है ना ये भाग में है इसलिए हम बट्टा लगा देंगे। ओम की बात करते हैं तो ओम को लिखा जाता है R बराबर V बटे आई के द्वारा, तो V का मतलब होता है वोल्ट, तो एक वोल्ट भाग I यानी विद्युत धारा, विद्युत धारा का एम्पियर होता है तो एक एम्पियर। और अगर हम एम्पियर की बात करते हैं तो I बराबर होता है आपका Q बटे टी, I बराबर क्या होता है Q बटे टी, तो Q का होता है कुलाम, तो एक कुलाम C भी लिख सकते हैं कुलाम को हम, एक कुलाम बटा टी को लिख सकते हैं एक सेकंड, टी को हम क्या लिख सकते हैं एक सेकंड। तो ये कुछ मान मैंने आपको बताए हैं साथ ही ये मान याद कर लेना, आपके एग्जाम की दृष्टि से बड़े इंपॉर्टेंट हैं जो आपको याद करने हैं, ठीक है। ये जो टेबल मैंने आपको बना के दिया अच्छे से इनको याद कर लेना। आपके ग्रुप डी एग्जाम 2018 में ये क्वेश्चन आए थे, 2022 में भी ये क्वेश्चन आए थे, तो ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम एनटीपीसी ग्रुप डी या फिर आपका एएलपी होगा या फिर आपका जो TECHNICIAN होगा उसमें देखने को मिलेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चार नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, अच्छे से क्वेश्चन को पढ़ लीजिए पहले। क्वेश्चन क्या है साथी, देखो अच्छे से पढ़ो पहले क्वेश्चन को, फिर इस क्वेश्चन को हम अच्छे से इसका हम धुआं धुआं करते हैं क्वेश्चन का। साथ ही पढ़ करके मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा, या आप कमेंट करके बताओगे मुझे कि अगर आपको पढ़ के मजा आ रहा है तो आप वीडियो को लाइक कर देंगे। अगर अगर आपको कोई सजेशन देना है, क्लास में कोई बदलाव करना है या कोई लैंग्वेज में बदलाव करना है, कुछ भी आपको सजेशन देना है तो आपका जो कमेंट है वो मैं आशीर्वाद के तौर पर मानूंगा। आप मेरे से छोटे भाई होंगे मेरे, लेकिन मैं आपका आशीर्वाद के तौर पर आपका मैं कमेंट मानूंगा, तो कमेंट आप कर सकते हैं अगर आपको कोई सजेशन देना है तो, ठीक है। पहले इस क्वेश्चन की बात करते हैं कि एक विशेष घर में पांच दिनों में सौ इकाई की खपत होती है, बिजली की खपत होती है, मतलब एक घर है उसमें पांच दिनों में सौ यूनिट बिजली खपत होती है। सौ यूनिट बिजली क्या होती है, खपत होती है। इकाई का मतलब यूनिट होता है। यदि ऊर्जा को जूल में परिवर्तित किया जाए तो यह कितनी होगी। देखो हमें यह बता दिया कि कोई घर है, उस घर के अंदर पांच दिन में, पांच दिन में कितनी यूनिट निकलती हैं उसके मीटर में, तो उसमें दे रखा है आपको सौ यूनिट, सौ यूनिट, यानी उसके घर के मीटर में सौ यूनिट बिजली की खपत होती है।
क्लियर है बात है? तो ये जो यूनिट है ना, ये यूनिट, इस यूनिट को आपको बदल के बताना है जूल के अंदर। किसके अंदर बताना है साथी? जूल के अंदर बताना है। क्षमा चाहूंगा, ट्रेन गई है साथी। तो मैंने आपको कहा कि एक घर है, उस घर में पांच दिन में सौ यूनिट की बिजली खपत होती है। तो इस सौ यूनिट को आप किसके अंदर चेंज करोगे? जूल में, क्योंकि यही आपको क्वेश्चन ने पूछा है कि जूल में परिवर्तित करके बताइए कितनी होगी। तो देखिए इसको जूल में कैसे चेंज करेंगे। आपको पता है जो एक यूनिट होती है, एक यूनिट जो होती है इसको कहा जाता है एक के डब्ल्यू एच, एक के डब्ल्यू एच। और एक के डब्ल्यू एच का जो मान होता है वो होता है तीन पॉइंट छह गुणा दस की घात छह जूल। तीन पॉइंट छह गुणा दस की घात छह जूल ये एक यूनिट का मान होता है। अब एक यूनिट या फिर एक के डब्ल्यू एच का मान तो आपको पता है, और कितने का ज्ञात करना है साथी? सौ का ज्ञात करना है। तो आपको क्या करना है, सौ यूनिट का मान ज्ञात करने के लिए आप इसको सौ से गुणा कर दोगे। एक का पता है, सौ का ज्ञात करना है, तो इसको हम सौ से क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे। तो सौ गुणा तीन पॉइंट छह गुणा दस की घात छह जूल। अब इसको कैसे हल करेंगे, देखो पहले तो आपको ऑप्शन में देखना पड़ेगा, ऑप्शन में क्या दे रखा है। इसमें देखो सभी में दस की घात आठ दे रखी है, तो कहने का मतलब इसको तो हमें नहीं छेड़ना है। तो ये तीन पॉइंट छह का तीन पॉइंट छह आ गया गुणा। अब देखो यहां पर तो एक के आगे छह शून्य हैं ही पहले से, एक के आगे कितने शून्य हैं, छह शून्य पहले से हमें दे रखे हैं, क्योंकि दस की घात छह का मतलब एक के आगे छह शून्य और दो शून्य हमें ये दे रखे, टोटल कितने हो गए आपके, आठ हो गए। तो इसके ऊपर आ जाएगा दस की घात आठ जूल। अब आपको यह देखना है कि ये जो मान है ये कौन से ऑप्शन में दे रखा है। तो आप कहोगे सर ये तो ऑप्शन नंबर आपके डी में दे रखा है। अगर आप सी ऑप्शन को देखोगे ना तो इसमें माइनस का आठ दे दिया, देखो थोड़ा सा माइनस माइनर सा अंतर दिया है, बिल्कुल छोटा सा, लेकिन ये छोटा सा अंतर आपको कंफ्यूज कर सकता है, आपको क्वेश्चन गलत करवा सकता है। तो ध्यान रखना साथी, ये प्लस का होता है ना कि माइनस का, इसलिए ऑप्शन नंबर आपका सी नहीं होगा इस क्वेश्चन का। ऑप्शन नंबर जो होगा वो ऑप्शन नंबर डी आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। बताओ बात समझ में आई कि नहीं आई, क्लियर है बात है? आगे बढ़ते हैं फिर, चलिए फिर किस बात की देरी है। पांच नंबर क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। पांच नंबर क्वेश्चन बड़ा शानदार क्वेश्चन है, अच्छे से समझो इस क्वेश्चन को, पढ़ो अच्छे से क्वेश्चन को। क्वेश्चन है क्या, क्वेश्चन देखो क्या है। <coughs> क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग वायुमंडलीय दाब को मापने में किया जाता है। तो पहले हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर ए की। ऑप्शन नंबर ए में आपको दे रखा है ओडोमीटर। ओडोमीटर, अच्छा ओडोमीटर जो होता है वो क्या होता है? ओडो जो मीटर होता है साथी वो वाहनों की स्पीड मापने में काम आता है। यानी जो हमारी गाड़ियां होती हैं उसके अंदर जो स्पीडोमीटर लगा होता है उसको हम ओडोमीटर कहते हैं।
क्लियर है बात? ओडोमीटर, यानी इस ओडोमीटर को हम स्पीडोमीटर के नाम से भी जानते हैं, स्पीडोमीटर, इसको हम स्पीडोमीटर के नाम से भी जानते हैं। और ये क्या करता है, ये वाहनों के अंदर स्पीड मापने की, वाहनों के अंदर, वाहनों में गति को मापता है, वाहनों में गति को मापता है। वाहनों के अंदर गति मापने का जो कार्य करता है वो आपका ओडोमीटर करता है, स्पीडोमीटर करता है। इसके अलावा ऑप्शन नंबर जो बी है उसमें आपको दे रखा है थर्मोमीटर, और थर्मोमीटर के बारे में आपको पता ही है मेरे साथी, थर्मोमीटर जो होता है वो हमारे शरीर का तापमान मापने में काम आता है। ये क्या करता है, शरीर का ताप मापता है, या शरीर का ताप या फिर कोई प्रकार का ताप आप माप सकते हो इसके द्वारा, ठीक है। अच्छा, अगर हम बात करते हैं सी के द्वारा, सी ऑप्शन की, सी ऑप्शन में टेट्रामीटर दे रखा है, और टेट्रामीटर का कोई मतलब नहीं होता। टेट्रामीटर का मतलब होता है साथी जो हमारी कविताएं होती हैं उसका जो लेखन है उस करने में टेट्रोमीटर का काम आता है, या उसको मतलब उसकी श्रुतियां देखने में, उसकी त्रुटियां देखने में हम क्या करते हैं, टेट्रोमीटर का प्रयोग करते हैं। तो ये हमारी फिजिक्स से संबंधित नहीं है टेट्रोमीटर, ये हमारे हिंदी से संबंधित हो गया, तो ऐसा क्वेश्चन आपसे नहीं पूछा जाएगा। लेकिन हम बात करते हैं टेट्रोमीटर की बजाय टेकोमीटर की, टेकोमीटर की, ठीक है। यहां पर टेकोमीटर आपसे पूछा जा सकता है। और टेकोजोमीटर होता है वो आपके जो वहां, जो आपके वायुयान होते हैं, वायुयान जो आपके क्या होते हैं, वायुयान, और जो नाव होते हैं, नाव, वायुयान व नाव में गति मापने में, गति मापने में क्या करता है, सहायक होता है, गति मापने में सहायक। तो जो टेकोमीटर है वो तो वायुयान यानी हवाई जहाज और नाव के अंदर गति मापता है, और ओडोजोमीटर है ना, ओडोमीटर, वो आपके वाहनों की गति मापता है, जैसे मोटरसाइकिल हो गया, कोई कार हो गई, कोई ट्रक हो गया, कोई बस हो गई, उनकी गति मापने में तो ओडोमीटर काम आता है, लेकिन वायुयान और नाव की गति मापने में टेकोमीटर का प्रयोग करते हैं। अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर डी की, डी में आपको दे रखा है बेरोमीटर। क्या दे रखा है, बेरोमीटर। अगर हम बेरोमीटर की बात करें तो ये क्या करेगा मेरे साथी, ये वायुमंडलीय दाब को मापने में काम आता है, वायुमंडलीय, वायुमंडलीय दाब को मापने में काम आता है। वायुमंडलीय दाब मापक यंत्र है ये एक, याद रखोगे बेरोमीटर। क्लियर है बात? अरे बात समझ में आई कि नहीं आई? ऑप्शन नंबर आपका जो डी है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए, इस प्रकार से अगर आप क्वेश्चनों को पढ़ते हो तो आपके एग्जाम में कोई भी अगर क्वेश्चन आ जाए तो उसका अच्छे से आंसर दे पाने में आप सक्षम हो पाओगे, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। छह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि हाइग्रोमीटर से क्या मापा जाता है। चलिए मैं इसको मिटा देता हूं। अब हम बात करते हैं हाइग्रोमीटर की।
अगर साथी बात करें हाइग्रोमीटर की, तो हाइग्रोमीटर के द्वारा जो आर्द्रता होती है, वायुमंडल की आर्द्रता, उसको मापा जाता है हाइग्रोमीटर के द्वारा। देखिए मैं आपको बताना चाहूंगा सबसे पहले हाइग्रोमीटर के बारे में। हाइग्रोजोमीटर होता है, इसके द्वारा हम मापते हैं वायुमंडलीय आर्द्रता को। वायु जो मंडलीय आर्द्रता होती है, इस आर्द्रता को मापने के लिए हमारी वायुमंडलीय जो हमारी नमी है, उस आर्द्रता यानी नमी, इस नमी को मापने में हम किसका प्रयोग करते हैं? तो याद रखोगे साथी, हाइग्रोमीटर का प्रयोग करते हैं। लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहूंगा, यहां पर एक इस प्रकार का क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है, हाइड्रोमीटर। देखो इसमें तो है हाइग्रो और इसमें है हाइड्रो, थोड़ा सा अंतर है। एक में तो हाइग्रो दे रखा है और एक में हाइड्रो दे रखा है, बस इतना सा फर्क है। लेकिन साथ ही इस हाइग्रोमीटर के द्वारा तो वायुमंडल की आर्द्रता मापी जाती है, लेकिन हाइड्रोमीटर के द्वारा हमारा जो द्रव होता है, यानी जो हमारा जल होता है, द्रव या फिर जल का जो घनत्व होता है वो मापने में किसका प्रयोग करते हैं? तो याद रखोगे मेरे प्यारे साथी, हाइड्रोमीटर का प्रयोग करते हैं किसी भी द्रव या फिर जल का घनत्व मापने के लिए। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? इसी प्रकार से ऊष्मीय विकिरण को मापने के लिए, ऊष्मीय विकिरण को मापने के लिए या फिर ऊष्मा को मापने के लिए, यानी ताप को मापने के लिए, ऊष्मा या फिर ताप को मापने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? ऊष्मा या ताप मापने के लिए हम प्रयोग करते हैं हमारे थर्मामीटर का, थर्मोमीटर का प्रयोग करते हैं, थर्मोमीटर का। लेकिन इसके साथ साथ में आप एक बात और याद रखोगे मेरे प्यारे साथी, थर्मोमीटर के साथ साथ एक होता है आपका पायरोमीटर। पायरोमीटर, ये जो पायरोमीटर होता है ये अत्यधिक ताप को मापने में काम आता है। अत्यधिक जो ताप होता है, अत्यधिक जो ताप होता है उसको मापने में काम आता है। इसके अलावा दूर स्थित वस्तुओं का ताप मापने में काम आता है। दूर स्थित वस्तुओं का ताप मापने में यह काम आता है, वस्तुओं का ताप मापने में काम आता है। यानी कहने का मतलब थर्मामीटर जो है वो हमारे पास की वस्तुओं का, हमारे पास की वस्तुओं का हम क्या कर सकते हैं, तापमान माप सकते हैं। लेकिन कहीं दूर की वस्तु का हमें ताप मापना है, जैसे सूर्य का ताप मापना है हमें, तो यह तो है नहीं कि सूर्य को तोड़ के यहां ले आएंगे और उसका ताप माप के वापस छोड़ देंगे, तो हमें यहीं से मापना पड़ेगा। तो दूर स्थित वस्तुओं का ताप मापने के लिए या फिर अधिक तापमान को मापने के लिए हम किसका प्रयोग कर लेते हैं? तो मेरे प्यारे साथी हाइग्रोमीटर का प्रयोग कर लेते हैं। किसका प्रयोग कर लेते हैं मेरे प्यारे साथी? हाइग्रोमीटर का प्रयोग हम कर लेते हैं। बताओ बात समझ में आई कि नहीं आई? अरे बात समझ में आई कि नहीं आई? अभी भी अगर कोई डाउट, कोई तकलीफ है तो बताओ मेरे को। समझ में आया कि नहीं आया? आ गया होगा। चलिए अभी अभी मैंने आपको एक हाइग्रोमीटर के बारे में बताया कि हाइग्रोमीटर क्या होता है। तो मैंने आपको हाइग्रोमीटर के बारे में बताया साथी कि वायुमंडलीय आर्द्रता यानी नमी को मापने में काम आता है, और एक होता है आपका हाइड्रोमीटर यानी द्रव यानी घनत्व को मापने में काम आता है। एक ऑप्शन नंबर इसमें डी दे रखा है, डी में दे रखा है विकिरण को मापने के लिए, ऊष्मीय विकिरण या फिर विकिरण को मापने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? ऊष्मीय या फिर विकिरण को मापने के लिए, ऊष्मीय विकिरण को मापने के लिए हम बोलोमीटर का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं? बोलोमीटर का, बोलोमीटर का प्रयोग करते हैं। ये बात भी आप याद रखोगे, बड़ा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने आपको बताया है कि ऊष्मीय विकिरण को मापने के लिए हम बोलोमीटर का प्रयोग करते हैं। ये क्वेश्चन था आपका छह नंबर क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं साथी सात नंबर क्वेश्चन की ओर। सात नंबर क्वेश्चन अभी आपके सामने आएगा। ये रहा सात नंबर क्वेश्चन। अच्छे से इस क्वेश्चन को पहले आप पढ़ लीजिए, क्वेश्चन क्या है आपका, क्वेश्चन है क्या, उसको अच्छे से पढ़ लीजिए पहले, ठीक है। चलिए क्वेश्चन को पढ़िए पहले, फिर बात करते हैं इस क्वेश्चन की हम। चलो पढ़ लिया होगा क्वेश्चन को आपने। क्वेश्चन है कि कौन सा यंत्र समुद्र के स्तर से ऊपर की वस्तुओं को देखने के लिए पनडुब्बी में प्रयोग किया जाता है? यानी पनडुब्बी जो होती है वो समुद्र के अंदर चलती है, समुद्र के क्या चलती है? अंदर चलती है, मतलब पानी के अंदर चलती है वो। तो पानी के अंदर चलते चलते बाहर की वस्तुओं को देखने के लिए हम किस यंत्र का प्रयोग करते हैं पनडुब्बी के अंदर? ये क्वेश्चन आपसे पूछा है। तो देखिए हम पहले ऑप्शन की बात करते हैं पायरोमीटर के, ऑप्शन नंबर ए की बात करते हैं। पायरोमीटर की बात करें तो अभी अभी मैंने बताया था कि अगर आपकी अत्यधिक दूरी की जो वस्तु है, अधिक दूरी की जो वस्तु है, अधिक दूरी पर वस्तु का हम ताप मापने में, वस्तु का ताप अगर हमें मापना है तो हम किसका प्रयोग कर लेंगे? हम प्रयोग कर लेंगे पायरोमीटर का। अगर हम ऑप्शन नंबर बी की बात करें, इसमें दे रखा है एपीडी, एपीडियास्कोप, एपीडियास्कोप। अगर हम एपीडियास्कोप की बात करें मेरे प्यारे साथी, तो ये आपका होता है कोई भी चित्र को, कोई भी चित्र को पर्दे पर लाने के लिए, पर्दे पर लाने में प्रयोग होता है। किसका प्रयोग होता है? एपीडियास्कोप का प्रयोग होता है। यानी कहने का मतलब आपने प्रोजेक्टर नाम सुना होगा, प्रोजेक्टर। तो प्रोजेक्टर को ही विज्ञान में क्या कहते हैं? प्रोजेक्टर को ही विज्ञान में एपीडियास्कोप कहा जाता है। प्रोजेक्टर को वो क्या करता है? किसी भी चित्र को पर्दे के ऊपर क्या कर देता है? प्रदर्शित कर देता है। वही आपका एपीडियास्कोप है। प्रोजेक्टर को ही एपीडियास्कोप कहा जाता है। अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर सी की, ऑप्शन नंबर सी में आपको दे रखा है पेरिस्कोप। पेरिस्कोप, ये जो पेरिस्कोप होता है ये पनडुब्बी के अंदर काम आता है। पनडुब्बी में या जो गोताखोर होते हैं, गोताखोर, गोताखोर यानी तैराक, ये प्रयोग करते हैं। और पनडुब्बी और गोताखोर क्या करते हैं, ऊपर की वस्तुओं को देखने के लिए, यानी समुद्र के अंदर से, समुद्र के अंदर से ऊपर की वस्तुओं को देखने के लिए, ऊपर की वस्तुओं को देखने में इसका प्रयोग होता है, ऊपर की वस्तुओं को देखने में इसका प्रयोग होता है पेरिस्कोप का। और यही क्वेश्चन आपसे पूछा था कि पनडुब्बी के अंदर कौन से यंत्र का प्रयोग करते हैं जिसके द्वारा पनडुब्बी से बाहर की वस्तुओं को देख सकते हैं, तो आपका उत्तर हो जाएगा option number C periscope. Clear है बात है। अगर हम बात करते हैं ओडोमीटर की, तो ओडोमीटर के बारे में मैं आपको बता चुका हूं मेरे प्यारे साथी। ओडोमीटर के द्वारा हम क्या करते हैं, कोई भी वाहन जो होता है उस वाहन की गति को मापने में हम किसका प्रयोग करते हैं, ओडोमीटर का प्रयोग करते हैं। ये आपका क्वेश्चन था सात नंबर क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं आठ नंबर क्वेश्चन की ओर। चलिए आठ नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, अच्छे से पढ़ लीजिए इसको। आठ नंबर क्वेश्चन क्या है कि सूर्य को देखने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है, यानी हमें सूर्य को देखना है। अब सूर्य को तो सूर्य तो हमें वैसे भी दिखाई देता है, ऐसी बात नहीं है साथियों। सूर्य के अंदर की हमें अगर घटनाओं को देखना है, सूर्य के अंदर हमें अगर हमें जैसे हम किसी भी चीज को सूक्ष्मदर्शी से देखते हैं इस प्रकार से, तो वो वस्तु हमें बड़ी दिखाई देती है, उसके हम छोटे छोटे कण को भी देख पाते हैं। तो उसी प्रकार से अगर हमें सूर्य का अध्ययन करना है तो हम सूर्य के पास तो जा नहीं सकते। क्यों? क्योंकि सूर्य का जो बाहर का जो <coughs> आवरण होता है उसका तापमान 6000 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, यानी वहां जाने के बाद तो आदमी बिल्कुल खत्म है, क्योंकि इतना तापमान व्यक्ति सह नहीं पाएगा। तो यहीं बैठ करके हम क्या करेंगे, उसका अध्ययन करेंगे। तो किसका प्रयोग करें साथी, यानी उस सूर्य को हमें अच्छे से देखना पड़ेगा, और अच्छे से देखने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, प्रयोग है आपका टेलीस्कोप का। तो सूर्य को पृथ्वी से देखने में, सूर्य को देखने के लिए, सूर्य को देखने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, टेलीस्कोप का प्रयोग करते हैं, टेलीस्कोप का, टेलीस्कोप। क्लियर है बात है। ये एक बहुत बड़ा सूक्ष्मदर्शी होता है जो बहुत ज्यादा दूर की वस्तुओं को भी हमें पास दिखाई दिखा देता है और उसका हम अच्छे से अध्ययन कर पाते हैं। क्लियर है बात है। ऑप्शन नंबर ए में आपको स्ट्रेबोस्कोप दे रखा है, ये स्ट्रेबोस्कोप नहीं है, ये है स्टेथोस्कोप। अगर स्टेथोस्कोप की बात करें तो स्टेथोस्कोप जो डॉक्टर होता है वो गले में लटका के रखता है ना डॉक्टर, वही आपका स्टेथोस्कोप होता है। अगर हम हेलियोस्कोप की बात करें, हेलियोस्कोप की, हेलियोस्कोप, तो मेरे प्यारे साथी ध्यान रखना, जो हेलियोस्कोप होता है ये भी क्या करता है, ये भी दूर स्थित वस्तुओं को, दूर स्थित वस्तुओं को क्या करता है, दिखाने में सहायता करता है, दूर स्थित वस्तुओं का अध्ययन करने में, वस्तुओं का अध्ययन करने में।
अध्ययन करने में। लेकिन साथी अब आप कहोगे कि हेलियोस्कोप और फिर टेलीस्कोप में फर्क क्या है? फर्क इतना सा है साथी कि जो हेलियोस्कोप होता है वो टेलीस्कोप की जितनी दूरी तय नहीं कर पाता। जो टेलीस्कोप होता है वो बहुत ज्यादा दूरी तय कर सकता है, बहुत दूरी से ही हमें वस्तुओं को दिखा देता है, लेकिन हेलियोस्कोप की जो थोड़ी जो क्षमता होती है वो कम होती है, इसलिए हम इसका प्रयोग सूर्य को देखने में नहीं करते। हाँ, सूर्य से थोड़ी इधर हमारी तरफ जो वस्तुएं होंगी उनको देखने में हम हेलियोस्कोप का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन टेलीस्कोप का प्रयोग हम सूर्य को देखने में करेंगे क्योंकि सूर्य जो है ना वो बहुत दूरी पर स्थित है। क्लियर है बात, समझ में आई? तो इनमें बस माइनर सा अंतर है, दोनों एक ही बात है, लेकिन ये थोड़ी कम दूरी दिखाता है और ये अधिक दूरी हमें दिखा सकता है। चलिए आगे बात करते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की। नौ नंबर क्वेश्चन आपके सामने है और ये केमिस्ट्री का क्वेश्चन है। अच्छे से इस क्वेश्चन को पढ़ो पहले। क्वेश्चन देखो क्या है, क्वेश्चन देखो क्या है कि CaOH2 यानी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के अणु में कितने परमाणु मौजूद हैं। हमें दे रखा है CaOH2, इसके अंदर हमें परमाणुओं की संख्या पूछी है। किसकी संख्या पूछी है? परमाणुओं की संख्या पूछी है। और ऐसा क्वेश्चन मैं आपको पीछे बहुत बार करवा चुका हूं, ऐसा क्वेश्चन मैं आपको बहुत बार करवा चुका हूं। तो संख्या ज्ञात करने के लिए हम, हमारे पास में एक तो कैल्शियम है, एक हमारे पास में ऑक्सीजन है और एक हमारे पास में हाइड्रोजन है। इन सभी के परमाणुओं को जोड़ देंगे तो हमारी कुल संख्या आ जाएगी, हमारी कुल संख्या हमें प्राप्त हो जाएगी। अब देखो कैल्शियम जो है वो कितनी बार है, तो आप कहोगे एक बार है। ऑक्सीजन को देखो साथी कितने बार है, ऑक्सीजन जो है वो अंदर तो एक बार है लेकिन इसके बाहर दो लगा, इसका मतलब दो बार हमारा ऑक्सीजन है और दो बार ही हमारा हाइड्रोजन है। इसका मतलब इसके अंदर परमाणुओं की संख्या कितनी हो गई, पांच हो गई। अब ऑप्शन नंबर आपका जो सी है वो इस क्वेश्चन का करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। इसी प्रकार से इन क्वेश्चनों को करना है और ये आपका ग्रुप डी के एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर दस नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि CO2 में कार्बन और O2 यानी C और O2 के द्रव्यमान का अनुपात आपको बताना है। यानी आपका जो CO2 दे रखा है, CO2, CO2 जो दे रखा है, इस CO2 के अंदर एक तो आपका C है और एक आपका O2 है, इन दोनों का जो द्रव्यमान है उस द्रव्यमान का अनुपात आपको बताना है। इसके द्रव्यमान का अनुपात आपको बताना है। तो इनका द्रव्यमान आपको पता होना चाहिए मेरे साथी। तो जो कार्बन होता है उसका द्रव्यमान जो होता है वो होता है 12 यानी 12, और आपका जो ऑक्सीजन होता है, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का होता है आपका 16। एक ऑक्सीजन का द्रव्यमान 16 होता है, लेकिन यहां पर एक नहीं है साथी, यहां पर दो हैं, इसलिए 16 प्लस 16 यानी 16 को हम दो से गुणा कर देंगे, कितना आएगा आपका 32 आ जाएगा। यहां पर क्या कर देता हूं मैं, 32 कर देता हूं। अब इसको हल करेंगे तो इसको हम कितने से काट सकते हैं, चार से, चार तिया बारह और चार आठे बत्तीस, यानी तीन अनुपात आठ आपका निकल के आ जाएगा। ऑप्शन नंबर जो आपका ए है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? अरे बताओ समझ में आया कि नहीं आया? कर सकते हो ना इस प्रकार से क्वेश्चनों को, आराम से कर सकते हो मेरे हिसाब से तो।
चलिए फिर आगे बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। ग्यारह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लीजिए पहले। क्या है क्वेश्चन कि कार्बन और हाइड्रोजन के परमाणु द्रव्यमान क्रमशः कितने होते हैं? एक तो कार्बन, एक तो है आपका कार्बन और एक है आपका हाइड्रोजन। इसका आपको द्रव्यमान पूछा है। तो अभी अभी मैंने कार्बन का बताया था बारह और हाइड्रोजन का बताया था मैंने, हाइड्रोजन का मैंने पीछे बताया था आपको एक। तो यानी जो आपका कार्बन है उसका तो होता है बारह यूनिट, ट्वेल्व यूनिट यानी बारह यूनिट, और हाइड्रोजन होता है उसका होता है एक यूनिट। अब ये देख लो बारह यूनिट और एक यूनिट किस ऑप्शन में है, तो ऑप्शन नंबर आपका जो सी है उसमें आपको दे रखे हैं, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। बिल्कुल सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन इन इन डाटाओं को आपको याद करना पड़ेगा, ये डाटा आपको याद करने पड़ेंगे तभी इन क्वेश्चनों को आप कर पाओगे। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन है कि ऑक्सीजन के एक अणु का द्रव्यमान कितना है। बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, मोल कॉन्सेप्ट के ऊपर ये क्वेश्चन आधारित है। समझना इस क्वेश्चन को। हमें क्वेश्चन क्या दे रखा है, क्वेश्चन दे रखा है कि जो आपका ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन उसका एक अणु है, उसका द्रव्यमान कितना होगा, और वो द्रव्यमान आपको ग्राम में बताना है। वो द्रव्यमान आपको क्या करना है, ग्राम में बताना है। अगर आपको क्वेश्चन दो प्रकार से एक क्वेश्चन पूछ सकता है, दो प्रकार से, तो हम इस क्वेश्चन को डील करेंगे ऑप्शन के आधार पर। भाई ऑप्शन हमें क्या दे रखे हैं, देखो ये क्वेश्चन आपसे पूछ लेता कि जो आपका ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के अणु का, ऑक्सीजन के अणु का द्रव्यमान कितना है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, बिल्कुल यही पूछा गया है। अगर ऑप्शन में यह होता अड़तीस, ऑप्शन नंबर बी आपका होता बत्तीस, ऑप्शन नंबर सी होता बारह, ऑप्शन नंबर डी होता आपका सोलह, तो आप इसका उत्तर दे देते बत्तीस। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन का अणु दे रखा है, तो ऑक्सीजन का अणु तो होता है O2, और ये जो होता है ना O, ये इसका परमाणु होता है, ये ऑक्सीजन का परमाणु है मेरे प्यारे साथी, और ये है इसका अणु, ये क्या है, अणु। और आपको यही दिया है कि ऑक्सीजन के अणु का द्रव्यमान आपको बताना है, तो ऑक्सीजन के अणु का द्रव्यमान तो क्या हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा, क्योंकि एक परमाणु का द्रव्यमान सोलह है तो दो का कितना हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा। लेकिन ऑप्शन में तो हमें यह नहीं दे रखा है, ऑप्शन में तो हमें ग्राम में दे रखा है, ग्राम में। तो ग्राम के अंदर हमें द्रव्यमान निकालना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा वो देखो। अगर हमें ग्राम में द्रव्यमान इसका निकालना है मेरे प्यारे साथी, तो देखो हमें क्या करना पड़ेगा, जो आपका ऑक्सीजन जो है ना, ऑक्सीजन जो आपको ऑक्सीजन दे रखा है, इसका हमें ग्राम के अंदर द्रव्यमान निकालना है। यानी एक सूत्र आप याद करोगे, एक सूत्र आप याद करोगे कि ग्राम के अंदर द्रव्यमान अगर आपको निकालना हो तो आप क्या करोगे, आप करोगे अणुभार बटे, यानी उस अणु का, जिस अणु का आपको क्या पूछा है, जिस अणु का आपको द्रव्यमान पूछा है, उस अणु का, उस अणु का जो अणुभार है वो तो आप ऊपर लिखोगे और उसके नीचे जो है ना, उसके नीचे वो लिख दोगे आप एक मोल की संख्या, एक मोल की संख्या, एक मोल की जो संख्या वो आप नीचे लिख दोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, ग्राम द्रव्यमान का मान मिल जाएगा। जब भी आपको ग्राम द्रव्यमान पूछ ले और आपको यही पूछा है कि अणु का द्रव्यमान कितना है और नीचे जितने भी ऑप्शन दे रखे हैं वो ग्राम के अंदर दे रखे हैं, यानी आपको कहने का मतलब ग्राम द्रव्यमान का मान पूछा है और ग्राम द्रव्यमान का मान अगर आपको पूछे तो सूत्र आप लगाओगे अणुभार बटे एक मोल की संख्या। अब देखो हम सबसे पहले क्या करेंगे, अणुभार निकालने की कोशिश करेंगे और अणु हमें कौन सा दे रखा है साथी, तो अणु हमें दे रखा है ऑक्सीजन का, और ऑक्सीजन के अणु का अणुभार कितना होगा, तो एक ऑक्सीजन में 16 होता है तो दो ऑक्सीजन में कितने हो जाएंगे आपके, 32 हो जाएंगे, यानी इसका अणुभार कितना आ गया 32, इसका अणुभार आ गया 32 बटे एक मोल की संख्या, और एक मोल की संख्या जो होती है साथी वो निश्चित होती है, एक मोल की जो संख्या होती है वो आपकी निश्चित होती है 6.02 गुणा दस की घात तेईस, छह पॉइंट जीरो दो गुणा दस की घात तेईस, और इसी संख्या को क्या कहा जाता है, आवागाद्रो संख्या कहा जाता है। क्या कहा जाता है, आवागाद्रो संख्या। क्लियर है बात है, आवागाद्रो संख्या। तो आवागाद्रो संख्या का जो मान है वो किसके बराबर होता है, एक मोल, मोल के बराबर होता है। और आपको यहां पर एक मोल की संख्या लिखनी थी, तो एक मोल की संख्या आपकी क्या है, छह पॉइंट जीरो दो गुणा दस की घात है तेईस। अब देखो, अब आपको क्या करना है, ये मान आपका आ जाएगा ग्राम के अंदर, किसके अंदर आएगा ये मान आपका, ग्राम के अंदर आएगा। अब आपको क्या करना पड़ेगा, अब आपको ऑप्शन को देखना है। आप ऑप्शन को अगर देखोगे ना ध्यान से तो सभी ऑप्शनों के अंदर आपको 10 की घात 23 दे रखी है, मतलब 10 की घात 23 के साथ हम कोई छेड़खानी नहीं करेंगे, इसके अलावा हम जो करेंगे वो करेंगे। देखो अब हम क्या करेंगे, 32 का 32 लिख लिया बटे ये मैंने पॉइंट हटा दिया तो ये आएगा आपका 602, और नीचे से पॉइंट हटाऊंगा तो ऊपर कितने शून्य लगेंगे, दो शून्य लग जाएंगे, और गुणा 10 की घात क्या आ जाएगा आपका 23 आ जाएगा, और आगे क्या आएगा आपका ग्राम। अब इसको आप हल करोगे, आप इसको क्या करोगे, हल करोगे, 3200 के अंदर 3200 के अंदर आप 602 का भाग दोगे, 3200 के अंदर आप किसका भाग दोगे, 602 का भाग दोगे। साथ ही मैं करके देख लेता हूं कैलकुलेटर के अंदर, थोड़ा टाइम लगेगा इसलिए। 3200 भाग 602, तो ये आपका आएगा 5.3। क्या निकल के आएगा, 5.3 निकल के आएगा। यानी आप 3200 में 602 का भाग दोगे तो क्या निकल के आएगा, 5.3, और गुणा या तो 5.3 लिख दोगे आप, बट्टे में क्या लिख दोगे, 10 की घात 23 लिख दोगे, या फिर इसको इस प्रकार से लिख सकते हो, ये 5.3 का 5.3 लिख दिया और ये 10 की घात 23 है ना, ये मैं ऊपर लेके आऊंगा और जैसे ही मैं इसको ऊपर लेके आऊंगा तो ये घात प्लस की थी, ये किसकी हो जाएगी, माइनस की, और इसके आगे क्या लगेगा आपका ग्राम। तो यही आपका आंसर निकलेगा। इस प्रकार के क्वेश्चनों को थोड़ा ध्यान से करना पड़ेगा और ये क्वेश्चन आते ही हैं। साथ ही एक दिन मैं आपका क्या करूंगा, आपकी जो थ्योरी की क्लास है वो लगा दूंगा इस मोल कॉन्सेप्ट के ऊपर। और मोल कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट का जो थोड़ा सा टॉपिक है ना, वो थोड़ा सा हार्ड टॉपिक है और बहुत सारे टीचर इसको करवाते भी नहीं है, है ना, क्योंकि मोल कॉन्सेप्ट बच्चों को समझ में आने में दिक्कत होती है और टीचर वो नहीं पढ़ाते जो बच्चों को समझ में नहीं आए, टीचर वही पढ़ाते हैं जो बच्चों को समझ में आए, जिससे कि उनको थोड़ा फेम मिले, नाम मिले कि हाँ इसका पढ़ाया हुआ मेरे को एक एक क्वेश्चन समझ में आता है। लेकिन साथी मैं आपको ऐसा काम नहीं करने वाला, मैं आपके साथ मैं आपको वो क्वेश्चन करवाऊंगा जो आपके एग्जाम में आते हैं। अगर आपको समझ में नहीं आएगा तो हम 4 बार पढ़ लेंगे, 5 बार पढ़ लेंगे, कभी ना कभी आपको समझ में आएगा ही आएगा। मैं मेरे अंदर सुधार कर लूंगा और अच्छा बताने की कोशिश करूंगा, लेकिन मैं कोई क्वेश्चन स्किप नहीं करूंगा। ये नहीं है कि मैं क्वेश्चन छोड़ दूंगा तो मेरा नाम बनेगा, सरल सरल क्वेश्चन करवाऊंगा, अच्छे से बताऊंगा तो मेरा नाम, मेरे को नाम की जरूरत नहीं है साथी, बस आप मेरी वजह से आपका सिलेक्शन हो जाए, ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं फिर। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर डी जो डी है ना वो करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। आगे बात करें मेरे प्यारे साथी, तेरह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि मैग्नीशियम के 144 ग्राम में ग्राम परमाणु कितने ग्राम परमाणु मौजूद होते हैं। यानी आपको मैग्नीशियम के, मैग्नीशियम जो दे रखा है वो कितना दे रखा है, 144 ग्राम दे रखा है। मैग्नीशियम का जो अणु भार है, जो भार है वो कितना दे रखा है आपको, मैग्नीशियम का जो भार है वो आपको दे रखा है 144। मैग्नीशियम का जो भार दे दिया वो दे दिया आपको 144 ग्राम। और आपको पूछा क्या है, आपको पूछा है ग्राम परमाणु की संख्या, ग्राम परमाणु की संख्या, ग्राम परमाणु का मान आपको पूछा है। साथ ही मैं आपको बता दूं, ये जो ग्राम परमाणु होते हैं, इस ग्राम परमाणु को ही क्या कहा जाता है, एक मोल कहा जाता है, या फिर इसी को ही कहा जाता है परमाणु संख्या, परमाणुओं की संख्या। इसको हम क्या कहते हैं, परमाणुओं की संख्या, परमाणुओं की संख्या। तो कहने का मतलब इनडायरेक्ट रूप से आपको क्या करना पड़ेगा, इस मैग्नीशियम के अंदर कितने परमाणु हैं, यानी मैग्नीशियम का अगर 144 भार है, अगर मैग्नीशियम का ग्राम भार कितना है 144 है, तो उसमें कितने परमाणु मौजूद हैं, ये क्वेश्चन आपसे पूछा है इनडायरेक्ट रूप से। क्योंकि ग्राम परमाणु का मतलब ही परमाणुओं की संख्या होती है, यानी इस 144 ग्राम मैग्नीशियम में कितने परमाणु हैं वो आपको ज्ञात करना है। और साथ ही जब भी आपको, जब भी आपको क्या ज्ञात करनी हो, संख्या ज्ञात करनी हो, तो याद रखोगे साथी, जब आपको यहां पर मैग्नीशियम का ज्ञात करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, जो मैग्नीशियम जो तत्व है ना, मैग्नीशियम जो आपका तत्व है, इस तत्व का भार ऊपर लिख दोगे बटे इस तत्व का जो अणु है उस अणु का भार आप नीचे लिख दोगे। इस अणु का भार आप क्या लिख दोगे, नीचे लिख दोगे। तो अगर आप अच्छे से क्वेश्चन को देखोगे तो आपको दे रखा है मैग्नीशियम के 144 ग्राम में, 144 ग्राम, ये 144 है ना मेरे प्यारे साथी, 144, ये आपको जो दे रखा है वो दे रखा है आपका, सॉरी द्रव्यमान, भार नहीं आएगा द्रव्यमान आएगा, अणु का द्रव्यमान, अणु का द्रव्यमान। जब भी आपको संख्या निकालनी हो तो तत्व का भार बटे अणु का द्रव्यमान। अब देखो जो आपको द्रव्यमान दे रखा है अणु का वो आपको 144 ग्राम पहले से दे रखा है, सॉरी भार आपको कितना दे रखा है, 144 दे रखा है, और द्रव्यमान आपको निकालना पड़ेगा। और द्रव्यमान मैग्नीशियम का जो द्रव्यमान होता है, मैग्नीशियम का जो द्रव्यमान जो होता है वो होता है आपका 24। इसका द्रव्यमान कितना होता है, 24 होता है। ये तो इसका भार है और ये इसका द्रव्यमान है। ये द्रव्यमान आपको याद करना पड़ेगा मेरे प्यारे साथी। यानी मैग्नीशियम जो होती है इसमें प्रोटॉन की संख्या भी 12 होती है और न्यूट्रॉन की संख्या भी 12 होती है, यानी इसमें 24 आपका क्या होता है, परमाणु द्रव्यमान होता है। तो भार को आप ऊपर लिखोगे यानी 144 को आप ऊपर लिखोगे और बटे आपका जो द्रव्यमान है वो द्रव्यमान है 24, उसको आप नीचे लिखोगे और 144 में आप 24 का भाग दोगे ना तो निकल के आएगा आपका 6। ऑप्शन नंबर आपका जो देख लो कौन सा सही है, ऑप्शन नंबर जो बी है वो आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये सूत्र याद रखना मेरे प्यारे साथी, जब भी आपको परमाणुओं की संख्या ज्ञात करनी हो, संख्या ज्ञात करनी हो तो आप तत्व का भार ऊपर लिखोगे और अणु का द्रव्यमान नीचे लिखोगे। जैसे तत्व का भार आपको 144 ग्राम दे रखा है तो वो ऊपर लिख दोगे और इसका द्रव्यमान आपको याद करना पड़ेगा। जैसे कार्बन का 12 होता है, नाइट्रोजन का 14 होता है, हाइड्रोजन का आपका 1 होता है, ऑक्सीजन का 16 होता है, इसी प्रकार से जो मैग्नीशियम होता है उसका 24 होता है। तो 144 में आप 24 का भाग दोगे तो कितना आएगा उत्तर आपका, 6 आएगा। क्लियर है? चलिए अब हम बात करते हैं नेक्स्ट आगे। 14 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि ऑक्सीजन का ग्राम आणविक द्रव्यमान 32 ग्राम है। क्वेश्चन को पढ़ो पहले अच्छे से। जो ऑक्सीजन है उसका जो हमें आणविक द्रव्यमान दे रखा है वो कितना दे रखा है, 32 ग्राम दे रखा है। देखो ऑक्सीजन यानी O2 का जो द्रव्यमान दे रखा है वो दे रखा है हमें 32 ग्राम। ठीक है, आगे देखो ऑक्सीजन का घनत्व है 1.429। इस ऑक्सीजन का जो घनत्व दे रखा है, घनत्व है वो हमें दे रखा है 1.429 ग्राम सीसी। ये आपको दे दिया घनत्व, ये दे दिया आपको घनत्व। तो ऑक्सीजन का ग्राम आणविक आयतन क्या है, यानी आपको इसका क्या ज्ञात करना है, आयतन ज्ञात करना है। इसका हमें क्या ज्ञात करना है, आयतन। तो द्रव्यमान आपको दे दिया, घनत्व आपको दे दिया, आयतन आपको पूछा है। तो आयतन का सूत्र देखो क्या होता है, आयतन का सूत्र होता है द्रव्यमान बटे घनत्व, द्रव्यमान बटे घनत्व। तो ये जो सूत्र मैंने बताया है ना, इस सूत्र से आपके तीन प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं। कैसे? आपको आयतन और घनत्व देके द्रव्यमान पूछ लेगा, द्रव्यमान और घनत्व देके, द्रव्यमान और आयतन देके आपको घनत्व पूछ लेगा, द्रव्यमान घनत्व देके आपको आयतन पूछ लेगा। तो इसमें से दो चीजें आपको दी मिलेंगी और एक चीज का मान आपसे क्या कर लेगा, वो पूछ लेगा। क्लियर है बात? अब इस क्वेश्चन को कैसे करोगे? देखो आयतन ज्ञात करना है तो अब आप क्या करोगे, द्रव्यमान आपको कितना दे रखा है, बत्तीस बटे, और घनत्व कितना दे रखा है, घनत्व आपको एक पॉइंट चार दो नौ दे रखा है। इसको आप क्या करोगे, हल करोगे, और इसको अगर हल करोगे साथी तो निकल के आएगा आपका बाईस पॉइंट चार लीटर। कितना आएगा, बाईस पॉइंट चार लीटर। आयतन जो होता है उसको हम किसमें मापते हैं, लीटर में मापते हैं। क्लियर है बात है? ऑप्शन नंबर जो ए है वो इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? अरे क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? हो गया। चलिए तो फिर आगे बात करते हैं। फिर पंद्रह नंबर क्वेश्चन, पंद्रह नंबर क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए, पढ़िए पंद्रह नंबर क्वेश्चन को। <coughs> पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है, यानी गलत कथन का पता आपको लगाना है। देखो पहला देखो कि पादप कोशिकाओं में जंतु कोशिकाओं की तुलना में छोटी रिक्तिकाएं पाई जाती हैं। गलत बात है मेरे साथी। जो पादप कोशिका जो होती है, पादप कोशिका, और एक होती है आपकी जंतु कोशिका। अगर हम पादप कोशिका की बात करें तो इसमें जो रिक्तिका होती है, इसमें जो रिक्तिका होती है वो बड़ी होती है, इसमें जो रिक्तिका होती है वो क्या होती है, बड़ी, और इसमें क्या होती है, छोटी। लेकिन इसमें उल्टा दे रखा है, इसमें दे रखा है कि पादप कोशिका में जंतु कोशिका की अपेक्षा छोटी रिक्तिका पाई जाती है। नहीं, गलत बात। यानी पादप कोशिका के अंदर तो क्या पाई जाती है, बड़ी पाई जाती है। यही बात आपकी गलत है। ऑप्शन नंबर ए जो है वो आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा ऑप्शन नंबर बी को देखो कि पादप कोशिकाएं सामान्यतः जंतु कोशिकाओं से बड़ी होती है। नहीं, ये क्या होती है, इसमें दे रखा है कि पादप कोशिकाएं सामान्यतः जंतु कोशिकाओं से बड़ी होती हैं। बिल्कुल सही बात है, ये बड़ी है, ये बड़ी होती है, ये क्या होती है, छोटी होती है। ये बात बिल्कुल सही है। अब तीसरी बात देखो कि जंतु कोशिकाओं में लवक नहीं पाए जाते। बिल्कुल सही बात है, यानी आपकी जो पादप कोशिका होती है इसमें क्या पाए जाते हैं, लवक पाए जाते हैं, हरित लवक वगैरह, और इसमें लवक नहीं पाए जाते, इसमें लवक नहीं पाए जाते। इसके अलावा ऑप्शन नंबर डी दे रखा है कि पादप कोशिकाओं में कोशिका भित्ति पाई जाती है। बिल्कुल सही बात है, इसके अंदर क्या मिलती है आपको, कोशिका भित्ति मिलती है, इसमें कोशिका भित्ति मिलती है।
ठीक है। और इसमें कोशिका झिल्ली भी आपको प्राप्त मिलती है, कोशिका झिल्ली और कोशिका भित्ति दोनों मिलती हैं आपको, ये दोनों मिलती हैं। लेकिन ये जो आपकी जंतु कोशिका जो होती है, जंतु कोशिका में केवल और केवल, केवल और केवल क्या होती है, कोशिका झिल्ली होती है, केवल कोशिका झिल्ली होती है, यानी कोशिका भित्ति जंतु कोशिका में नहीं होती। और यही बता रखा है कि जंतु कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती, बिल्कुल सही बात है। आपको असत्य बताना था तो ऑप्शन नंबर ए आपका क्या है, असत्य है, ऑप्शन नंबर ए। बताओ क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं आया? तो ये आप ले सकते हो इसका स्क्रीनशॉट, जिससे कि आपको काम आए। आगे बढ़ते हैं फिर सोलह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि इनमें से कौन सा तरल पदार्थ आंत से अवशोषित वसा को ग्रहण करता है और उसके हमारे रक्त में लेके जाता है। देखो हमारी कोई भी कोशिका होती है, हमारी कोई भी कोशिका होती है, उस कोशिका के चारों ओर, उस कोशिका के चारों ओर एक झिल्ली पाई जाती है। यानी ये मान लो हमारी कोशिका है, इस कोशिका के चारों ओर एक क्या मिलेगी आपको, पतली सी परत मिलेगी। इस परत को कहा जाता है लसिका। क्या कहा जाता है? लसिका। तो यह लसिका क्या करता है, हमारी आंत के अंदर, हमारी जो आंत होती है उस आंत में जो वसा होती है, हम जो भोजन खाते हैं उससे जो हमें वसा प्राप्त होती है, उस वसा को आंत से वसा को लसिका अवशोषित करता है और अवशोषित करके क्या करता है, उसको इस कोशिका के रक्त में पहुंचा देता है, उस कोशिका के रक्त में पहुंचा देता है, यानी रक्त में पहुंचा देता है। और वो रक्त कहां कहां दे देता है, कोशिका के अंदर। वो कहां दे देगा, कोशिका के अंदर। तो कहने का मतलब हमारे शरीर में हमारी आंत के अंदर जो वसा बनती है उस वसा को अवशोषित करके, अवशोषित करके रक्त में मिलाने का काम कौन करेगा, तो साथी ध्यान रखोगे लसिका करेगा। कौन करेगा, लसिका। ऑप्शन नंबर जो आपका डी है ना वो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। लेकिन इसके अलावा आपको ऑप्शन नंबर ए में प्लेटलेट्स दे रखा है। प्लेटलेट्स जो होती है इसको हम बिंबाणु भी बोलते हैं। प्लेटलेट्स जो होती है इसको हम क्या कहते हैं, बिंबाणु, बिंबाणु। और जो बिंबाणु यानी जो प्लेटलेट्स जो होती है, प्लेटलेट्स, ये डेंगू बीमारी होने पर, डेंगू बीमारी होने पर इनकी संख्या क्या हो जाती है, डेंगू होने पर इनकी संख्या कम हो जाती है। डेंगू होने पर इनकी संख्या क्या हो जाती है, कम हो जाती है। ये बात आप याद रखोगे। इसके अलावा इसमें दे रखा है केशिकाएं, एक होता है आपका कोशिकाएं और एक होता है आपकी केशिकाएं। तो कोशिका और केशिका में अंतर होता है। केशिकाएं जो होती हैं वो क्या होती हैं, आपकी जो धमनी, और जो सीरा होती है, धमनी और जो सीरा होती है, ये दोनों आगे चल करके पतले भागों में विभाजित हो जाती हैं। पतले भाग, इनके जो आगे के जो पतले भाग होते हैं उन्हीं को हम क्या कहते हैं, केशिका कहते हैं। यानी जो हमारी धमनी और जो सीराएं होती हैं, हमारी जो नसें होती हैं, वो आगे चल करके, जैसे यहां पर अगर हम बात करें तो यहां पर क्या है, अगर इसकी बात करें यहां पर क्या है, हमारी मोटी मोटी धमनी और शिराएं हैं, लेकिन आगे चल करके हमारी अंगुलियों के अंदर क्या नहीं है, मोटी मोटी कोशिकाएं नहीं है, मतलब मोटी मोटी धमनी और शिराएं नहीं है। तो यहां से आगे पतली पतली भागों में विभाजित हो गई, तो इस अंदर जो गई है ना धागेनुमा संरचना, उसको हम क्या कहते हैं, केशिका कहते हैं। अगर हम बात करते हैं प्लाज्मा की, तो साथ ही जो प्लाज्मा होता है, ये प्लाज्मा हमारे रक्त के अंदर पाया जाता है। यानी रक्त का जो निर्माण होता है वो किसके द्वारा होता है, इसी प्लाज्मा के द्वारा होता है। यानी जो प्लाज्मा होता है वो रक्त का कितने परसेंट भाग बनाता है, तो पचपन परसेंट भाग बनाता है। और पैंतालीस परसेंट भाग कौन बनाती है आपकी, ये बनाती है आपकी ब्लड सेल्स, रक्त कोशिकाएं। रक्त कोशिकाएं, रक्त जो कोशिकाएं होती हैं वो आपकी 45 परसेंट भाग बनाती हैं और 55 परसेंट भाग कौन बनाता है, प्लाज्मा बनाता है। ये पीले रंग का पदार्थ है, पीले रंग का। अब आप कहोगे सर पीले रंग का है तो रक्त फिर लाल रंग का क्यों होता है? साथ ही मैंने बताया कि रक्त कोशिकाएं भी इसके अंदर पाई जाती हैं। एक रक्त कोशिका का नाम होता है आरबीसी, और ये जो आरबीसी होती है इसके अंदर हीमोग्लोबिन नाम का एक पदार्थ मिलता है, और इस हीमोग्लोबिन पदार्थ के कारण हमारे रक्त का रंग क्या हो जाता है, लाल हो जाता है। क्लियर है बातें? तो इतनी सारी बातें इस क्वेश्चन के बारे में आपको याद करनी थी। चलिए आगे बात करते हैं फिर। सत्रह नंबर क्वेश्चन आपके सामने है, अच्छे से पढ़ लीजिए सत्रह नंबर क्वेश्चन को, फिर मैं इस क्वेश्चन का आंसर आपको बताता हूं। अरे बताओ मेरा डिस्कशन करवाना आपको पसंद आ रहा है कि नहीं आ रहा? अगर कोई बदलाव करना है तो साथी आप बता सकते हैं, मैं बदलाव भी कर सकता हूं। ये बीस क्वेश्चन मैं आपको ओनली पांच मिनट में भी कर, करवा सकता हूं, लेकिन उससे कोई फायदा नहीं होगा। सेम के सेम क्वेश्चन बहुत कम आते हैं, लेकिन इनके जो ऑप्शन है ना, उन ऑप्शन में से क्वेश्चन बन के बहुत ज्यादा आते हैं। अगर इनके ऑप्शनों को पढ़ लोगे ना तो आपके सत्तर से पिछहत्तर अस्सी परसेंट तो आपके क्वेश्चन वैसे ही कंप्लीट हो जाएंगे रेलवे के एग्जाम के अंदर। आपको कोई अलग पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप इन ऑप्शनों को अच्छे से पढ़ लेते हो, इनका नोट्स बना के और एक बार दो बार इनका रिवीजन कर लेते हो तो आपका काम कंप्लीट है, फिर कुछ पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। फिर चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं कि निम्नलिखित में से अर्धसूत्रण के लिए कौन सा कथन सही नहीं है। पहले ऑप्शन को देखो कि अर्धसूत्रण दो चरणों में होता है, बिल्कुल सही बात है। अर्धसूत्री फर्स्ट और अर्धसूत्री सेकंड, अर्धसूत्री फर्स्ट और अर्धसूत्री सेकंड दो प्रकार होते हैं इसके, ये बिल्कुल सही बात है। दूसरा देखो कि अर्धसूत्रण के अर्धसूत्रण के परिणाम स्वरूप परिणामी कोषों में गुणसूत्रों की संख्या दो गुनी हो जाती है, बिल्कुल गलत बात है साथी। जो अर्धसूत्री होता है, अर्धसूत्री नाम ही इसका अर्धसूत्री है, तो इसमें जो गुणसूत्र होंगे, इसके जो गुणसूत्र होंगे उसमें उनकी संख्या क्या हो जाएगी, संख्या हो जाएगी आधी, संख्या क्या हो जाएगी, आधी हो जाएगी, न कि दुगनी। तो ऑप्शन नंबर बी आपका गलत है, असत्य है, इसीलिए आपको option number B correct answer हो जाएगा।
क्लियर है बातें? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट 18 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि किस कोशिकांग को कोशिका का मास्टर कहा जाता है? कोशिका का मास्टर, कोशिका का जो मास्टर है साथी वो कहा जाता है केंद्रक को। जो नाभिक होता है, नाभिक यानी केंद्रक, नाभिक यानी जो केंद्रक होता है, इस केंद्रक को ही क्या कहते हैं? इस केंद्रक को ही कहते हैं कोशिका का मास्टर, कोशिका का मास्टर या फिर कोशिका का नियंत्रण केंद्र, कोशिका का नियंत्रण केंद्र या नियंत्रक, कोशिका का नियंत्रक किसको कहा जाता है? नाभिक को कहा जाता है। अगर हम बात करते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की, ऑप्शन नंबर ए जो दे रखा है ना एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इसका मतलब होता है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का मतलब होता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इसका हिंदी में मतलब होता है अंतःप्रद्रव्यी जालिका, अंतःप्रद्रव्यी जालिका, अंतःप्रद्रव्यी जालिका। और अंतः जो प्रद्रव्यी जालिका होती है मेरे साथी, इसको हमारे शरीर का, हमारी कोशिका का, कोशिका का कंकाल तंत्र कहते हैं, कोशिका का कंकाल तंत्र। जिस प्रकार से हमारा कंकाल तंत्र हमारे शरीर को मजबूती प्रदान करता है और संरचना प्रदान करता है, उसी प्रकार से कोशिका को मजबूती और संरचना प्रदान करने का काम करती है अंतःप्रद्रव्यी जालिका यानी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। इसीलिए कोशिका का जो कंकाल तंत्र है वो किसको कहते हैं? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को कहते हैं। और माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में मैं आपको कई बार बता चुका हूं, माइटोकॉन्ड्रिया को क्या कहा जाता है? कोशिका का शक्तिगृह, क्योंकि एटीपी के रूप में ये ऊर्जा बनाता है, कोशिका का पावर हाउस, ठीक है। और नाभिक के बारे में मैंने आपको बता ही दिया। चलिए आगे बात करते हैं उन्नीस नंबर क्वेश्चन की कि कोशिका में मौजूद सबसे बड़े कोशिकांग का नाम क्या है? हमारी कोशिका के अंदर जो सबसे बड़ा कोशिकांग होता है, सबसे बड़ा कोशिकांग साथी वो यही नाभिक होता है, ये केंद्र की होता है। हमारी जो कोशिका होती है इसमें सबसे बड़ा, सबसे बड़ा अंग, सबसे बड़ा जो अंग होता है कोशिका में वो क्या होता है? नाभिक होता है, केंद्रक होता है। क्लियर है बात है? यानी इसके अलावा जितने भी माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोसोम, राइबोसोम, ये बिल्कुल छोटे-छोटे मतलब अंग होते हैं। सबसे बड़ा जो अंग होता है हमारी कोशिका में वो कौन होता है? नाभिक होता है, केंद्रक होता है। ऑप्शन नंबर आपका जो बी होगा वो अठारह नंबर क्वेश्चन का करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। बताओ क्लियर है कि नहीं? इसके अलावा अंतःप्रद्रव्यी जालिका के बारे में मैंने आपको बता ही दिया। माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में मैंने आपको बताया था, माइटोकॉन्ड्रिया को क्या कहते हैं? कोशिका का शक्ति गृह कहते हैं। और गोल्जिकाई की अगर हम बात करते हैं तो जो गोल्जिकाई होता है, गोल्जिकाई इसको कहा जाता है, यहां बता दूं गोल्जिकाई के बारे में, गोल्जिकाई जो होता है इसको हम कोशिका का परिवहन तंत्र कहते हैं। क्या कहते हैं?
परिवहन तंत्र, क्योंकि ये प्रोटीन का, वसा का परिवहन करने का काम करता है हमारी कोशिका के अंदर, इसीलिए इसको कोशिका का परिवहन तंत्र कहते हैं। क्लियर है बात है? चलिए आगे बात करते हैं 20 नंबर क्वेश्चन की। 20 नंबर क्वेश्चन आपके सामने है कि निम्नलिखित में से किस कोशिकांग को प्रोटीन का कारखाना कहा जाता है? तो साथी प्रोटीन के कारखाने की बात करते हैं, प्रोटीन के कारखाने की बात करते हैं तो जो प्रोटीन का निर्माण करेगा उसी को प्रोटीन का कारखाना कहेंगे। तो प्रोटीन का निर्माण कौन करता है? राइबोसोम करता है। प्रोटीन का निर्माण कौन करता है? राइबोसोम। तो देखो जो आपका हरित लवक है, हरित लवक, हरित लवक के बारे में आपको बताता हूं। हरित लवक जो होता है ये पौधों की पत्तियों में मिलता है, पौधों की पत्तियों में मिलता है, एक नंबर बात। दूसरी बात, इसके अंदर एक वर्णक पाया जाता है, उस वर्णक का नाम है पर्णहरित, पर्णहरित। और इस पर्णहरित के कारण पत्तों का रंग क्या होता है? पत्तों का रंग हरा, पत्तों का रंग हरा इस पर्णहरित के कारण होता है। इसके अलावा बात करते हैं लाइसोसोम की। ऑप्शन नंबर बी में आपको लाइसोसोम दे रखा है। अगर लाइसोसोम की बात करें मेरे प्यारे साथी तो इसको कहा जाता है आत्महत्या की थैली, आत्महत्या की थैली, क्योंकि ये अपने आप में फट जाती है और खत्म हो जाती है, इसलिए इसको आत्महत्या की थैली कहते हैं। ऑप्शन नंबर जो आपका सी दे रखा है माइटोकॉन्ड्रिया, मैंने अभी अभी आपको बताया माइटोकॉन्ड्रिया किसको क्या, माइटोकॉन्ड्रिया जो है उसको क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है शक्ति गृह, कोशिका का शक्ति गृह या फिर पावर हाउस, पावर हाउस। और हम बात करते हैं राइबोसोम की। राइबोसोम की बात करें साथी तो राइबोसोम को कहा जाता है प्रोटीन की फैक्ट्री। क्या कहा जाता है? प्रोटीन की फैक्ट्री, क्योंकि ये प्रोटीन का निर्माण करने का काम करता है, प्रोटीन का संश्लेषण करता है, प्रोटीन का संश्लेषण करता है, इसलिए इसको प्रोटीन की फैक्ट्री कहते हैं। क्लियर है बात? तो ये बात आपको याद रखनी थी मेरे प्यारे साथी। तो प्रोटीन का जो निर्माण है, निर्माण वो तो कौन करता है? ये राइबोसोम करता है। लेकिन प्रोटीन का परिवहन, प्रोटीन का परिवहन जो करेगा वो कौन करेगा? प्रोटीन का जो परिवहन करेगा वो करेगा गोल्जी काय। कौन करेगा? गोल्जी काय। इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं? परिवहन तंत्र कहते हैं। तो ये सारी बातें आपको याद रखनी थी मेरे प्यारे साथी। ऑप्शन नंबर जो इस क्वेश्चन का डी होगा वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। बताओ बात समझ में आई कि नहीं आई? इसका स्क्रीनशॉट आप लेना चाहो तो ले सकते हो। क्लियर है बात है? तो दोस्त ये थे आज के 20 क्वेश्चन, उम्मीद करता हूं पसंद आए होंगे, समझ में आपको आए होंगे। इनके नोट्स आप बना लीजिए। अगर आप नोट्स बना के इनको पढ़ते हो तो आपको पढ़ने में मजा भी आएगा, इसके साथ साथ आपको याद भी होगा। एक दो बार अगर आप रिवीजन कर लेते हो तो आपके, आपके द्वारा पढ़ा हुआ सब कुछ आपको याद रहेगा और लंबे टाइम तक आपको याद रहेगा और एग्जाम के अंदर आप अच्छे से क्वेश्चन कर पाओगे। ठीक है, तो आज की इस क्लास में इतना ही, कल फिर मिलते हैं। तब तक के लिए अच्छे से पढ़ो, मजे से पढ़ो, अपना और अपनों का ख्याल रखो और चैनल को सब्सक्राइब करके और अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर करके जाओगे। अगर आपको कोई डाउट लगा तो आप कमेंट करके जाओगे। ठीक है, चलिए धन्यवाद, आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, thank you.